ये देखिए फ्रेंड्स, एक सीधी लाइन हमें यहाँ पर ड्रॉ कर लेनी है इस तरह से। यहाँ पर हम अपने शोल्डर की मार्किंग करेंगे साढ़े छः इंच चौड़ाई के लिए। यहाँ पर मैं शोल्डर के लिए मार्क करूँगी साढ़े छः इंच पे। इसके बाद जो है एक इंच नीचे मार्क करना है हमें। एक इंच नीचे निशान लगा करके यहाँ पर भी एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है इस तरह से। ये देखिए, अब जो एक इंच नीचे जो हमने लाइन ड्रॉ की है उससे हमें साढ़े छः इंच पर आर्म होल लेना है। ये जो हमने दोनों ही शोल्डर में एक इंच का डिफरेंस रखा है, इससे ही आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। एक इंच जो है हमें पिछले वाला पार्ट हमारा बढ़ा करके कट करना है, यानी दोनों सेम नहीं रखने हैं, फ्रंट और बैक। पीछे वाला पार्ट हम फ्रंट पार्ट से एक इंच ज़्यादा कट करेंगे शोल्डर की तरफ से, ठीक है। तो हमारा नेक पीछे की तरफ नहीं जाएगा। फिफ्टी परसेंट चांसेस आपके यहीं पर ख़त्म हो जाएंगे गला पीछे जाने के। अगर आपका इतना करने से जो है इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं हो रहा है तो जो मैं वीडियो के लास्ट में जो ट्रिक बताऊंगी तो आप उस उसे करें। हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपका एकदम फिटिंग का, अच्छी परफेक्ट फिटिंग के साथ ये कुर्ती बनेगी। कभी भी जो गला पीछे की तरफ नहीं जाएगा, चाहे आप कितना ही छोटा गला बना लें, चाहे आप पाँच साढ़े पाँच इंच का भी फ्रंट नेक बनाएं तब भी, भी आपका नेक पीछे की तरफ नहीं जाएगा। ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो ये देखिए मैंने जो है फिटिंग के निशान लगा लिए हैं, चेस्ट का निशान लगा लिया है, इसके बाद कमर का, हिप का, जैसे आप नॉर्मली रखते हैं वैसे रखें। तो आप एक बात और यहाँ पर सोचोगे कि जो पिछला पार्ट है हमने वो एक इंच बड़ा कट किया है तो आपका जो आर्म होल है वो बड़ा हो जाएगा। तो हाँ, बड़ा हो सकता है अगर आप बहुत ज़्यादा आर्म होल बड़ा कट करोगे तो। आप फोर्टी इंच अगर चेस्ट है तो वहाँ तक आप साढ़े छः इंच आर्म होल रखें, उससे बड़ा नहीं रखना है। साढ़े छः इंच जो है वो काफ़ी होगा आर्म होल। यहाँ पे कुछ जो है हमारा पीछे वाला नेक, पीछे वाला शोल्डर है वो बड़ा हो गया है। तो चलिए ये देखिए सिलाई करते टाइम मैंने बाकी सिलाई सारी कंप्लीट कर ली है, नेक बना लिए हैं, शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। तो देखिए जो हमने एक इंच बड़ा कट किया था वो हमारा ऐसे पलट करके आगे की तरफ आ जाएगा, क्योंकि हमने एक इंच बड़ा किया था तो वो ओबियसली उसको जो इस तरह से पलट करके आगे की तरफ आना ही है। तो इस तरह से करने के बाद अब यहाँ पे सिलाई लगाते टाइम इस बात का ध्यान रखें। देखिए फ्रंट वाले पार्ट को हम आप बैक वाले पार्ट से आधा इंच नीचे की तरफ खिसका लेंगे इस तरह से। ये देखिए आधा इंच का गैप रखेंगे सिलाई लगाते टाइम। अब यहाँ पर हम फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे, यहाँ से शुरू करेंगे और अपना नीचे हिप तक जो है इसको जॉइंट कर लेंगे सिलाई लगा करके। डबल सिलाई लगाएंगे यहाँ पर।
ठीक है? तो यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होना कि ये कैसे फिटिंग की सिलाई हुई। बाद में मैं आपकी अभी वीडियो जो है कंप्लीट देखना, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे। ठीक है? तो आप एक बार ऐसा करके ज़रूर देखना इस ट्रिक को, बिल्कुल परफेक्ट बनेगा आपका सूट। ठीक है, देखिए मैंने यहाँ पर जो है हिप तक अपनी सिलाई लगा ली है। उसके बाद मैं सिलाई लगा करके वापस ऊपर की तरफ़ डबल सिलाई करते हुए ले आई हूँ अपने जो है स्टिच लगाते हुए और यहाँ के हमने सिलाई को रोक देना है। ठीक है, देखिए अब धागा कट कर लेंगे। अब हमें क्या करना है, जो हमारा बैक वाला पार्ट है यहाँ पर जो आर्म होल में वो पीछे की तरफ़ से बड़ा है तो उसके आर्म होल की हमें शेप तो देनी ही पड़ेगी बाजू चढ़ाने से पहले। अभी देखिए आप, पहले हमारा कम जो है पलट करके आगे की तरफ़ आ रहा था पीछे वाला पार्ट, अब थोड़ा सा और बढ़ गया है ऊपर से। ठीक है, अब नीचे से हम यहाँ पर इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक जो बढ़ गया है पीछे की तरफ़, इसको कट कर लेना, इस तरह से शेप दे लेनी है अच्छे से। ये देखिए हल्का हल्का सा इसको कट करके आर्म होल की शेप जो है परफेक्ट बनी रहे, उस तरह से इसको कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से मैंने इस फैब्रिक को कट करके अलग कर दिया है। अब बिल्कुल हो गया है ये। अब यहाँ अपने अपनी बाजू जॉइंट कर लेनी है, ठीक है। तो आप ये ज़रूर करके देखिए। Thanks for watching.